हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल LearningNeed पर। और जैसा कि आपको पता है कि डेली सुबह आपकी 10 बजे की जो क्लास होती है वो होती है लैंग्वेज क्लास। देखते हैं यहाँ पे हम हिंदी, संस्कृत और English के क्वेश्चंस एक साथ। ये आपका देखिए, जब भी आपकी जॉब लगेगी, यूपी की अगर हम बात करते हैं तो वो Supertet देकर ही लगेगी, शिक्षक अगर आपको बनना है तो सरकारी, तो यहाँ पे आपको उसके लिए प्रिपरेशन करते रहना है, ज़रूरी भी है। हालांकि उसके पहले UPTET आपको क्लियर करना होगा। जिन लोगों ने अभी तक नहीं क्लियर किया है, एक कमेंट आया था कि जिनका ऑलरेडी क्लियर है पिछले साल का UPTET, क्या उन्हें भी ज़रूरत है देने की? तो नहीं ज़रूरत है। जब का आपका, जब तक आपका UPTET वैलिड है तब तक आपको एग्ज़ाम देने की ज़रूरत नहीं है। फिर भी मैं हमेशा रिकमेंड करूँगी कि जिस भी साल आपका UPTET इनवैलिड होने वाला है, एक्सपायर होने वाली है उसकी वैलिडिटी, उसके एक या दो साल के पहले का आप ज़रूर दे लें, क्योंकि कोई भी भर्ती होती है तो आप देख रहे हैं कि एक भर्ती को कंप्लीट होने में कितना साल लग जा रहा है। तो बेहतर होता है कि जिस साल का आपका Supertet देना है उस साल या उसके एक आध साल पहले का ही आपका UPTET का मार्कशीट लगा रहे, तो कहीं ना कहीं जब भी आपकी दो साल तीन साल अगर खिंच भी जाती है भर्ती, तो तब तक आपका UPTET का जो सर्टिफिकेट है वो वैलिड रहता है। जब आप एग्ज़ाम सॉरी जब वहाँ पे कहीं ना कहीं वेरिफिकेशंस होते हैं तो उस टाइम पे, उस डेट पर भी आपका UPTET का सर्टिफिकेट वैलिड रहेगा। तो ये हमेशा मैं रिकमेंड करूँगी। बट अगर आपका ऑलरेडी क्लियर है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप डायरेक्ट Supertet पे अटैम्प्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए देखेंगे, स्टार्ट करेंगे सेशन आज का। हिंदी से स्टार्ट करते हुए बढ़ेंगे हम English की ओर, संस्कृत से होते हुए अगला प्रश्न, सॉरी पहला प्रश्न है हमारा, दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द प्रयोग करना है आपको। बड़ी मुश्किल से भिक्षा मिलना क्या कहलाता है? दुष्पाच्य, दुर्निर्वार, दुर्भिक्ष या दुर्भैत्य। बड़ी मुश्किल से भिक्षा मिलना, तो चलिए देख लेते हैं यहाँ पे जो सही उत्तर होता है वो दुर्भिक्ष होगा। वैसे भी भिक्ष शब्द से ही आपने गेस कर लिया होगा, सही उत्तर हो जाता है आपका। गड़बड़ घोटाला कौन सा शब्द है? तद्भव है, देशज है, तत्सम है या संकर है? गड़बड़ घोटाला, तो ये जो होते हैं ये देशज शब्द होते हैं। आपके ऑप्शन नंबर बी सही हो जाते हैं। जिनकी उत्पत्ति का कोई आ, पता नहीं होता कि कहाँ से आए हैं, उनको बेसिकली हम देशज शब्द कह लेते हैं। तुरंत दान महाकल्याण, इस लोकोक्ति का क्या अर्थ है? बहुत ही प्रसिद्ध लोकोक्ति है। दान करने में विलंब ना करें, दान के लिए विचार विमर्श ना करें, दान के लिए अपनी आय न देखें, जो कार्य करना हो उसे तुरंत कर डालना चाहिए। तुरंत दान महाकल्याण। चलिए देख लेंगे इस प्रश्न के लिए जो आपका सही उत्तर होता है वो हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर डी, कि जो काम करना उसे तुरंत कर डालना चाहिए। शेर का, शेर को देखकर उसका होश उड़ गया, शुद्ध रूप बताना है, ये वाक्य अशुद्ध है, इसमें त्रुटि है। तो फटाफट से ऑप्शंस देख लीजिए। शेर को देखकर वह भयभीत हो गया, शेर को देखकर वह बेहोश हो गया, शेर को देखकर उसका होश भाग गया, या फिर शेर को देखकर उसके होश उड़ गए।
तो होश के साथ बेसिकली हम हमेशा उड़ गए शब्द यूज़ करते हैं, तो आपका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाता है कि शेर को देखकर उसके होश उड़ गए। निष्कलंक, इसका संधि विच्छेद क्या होगा? निष्धन कलंक, निधन कलंक, निष्धन कलंक या निधन कलंक। तो जो यहाँ पे सही उत्तर हो जाता है इस प्रश्न के लिए वो आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाता है निधन कलंक, ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। दिए गए शब्द के लिए वाक्यांश आपको चुनना है। अंडज, अंडा बेचने वाला, अंडा खाने वाला, अंडे से उत्पन्न होने वाला या एक बीमारी का नाम। और इसी के साथ हम देख लेते हैं जो हमारा सही उत्तर है इस प्रश्न के लिए, बिल्कुल आसान है, अंडे से उत्पन्न होने वाला अंडज कहलाता है। पौ बारह होना, पौ बारह होना, इस मुहावरे का अर्थ क्या होगा? संकट में पड़ना, स्वावलंबी होना, खूब लाभ होना, भेद खोलना। और इसी के साथ चलिए देख लेते हैं जो इस प्रश्न के लिए आपका सही उत्तर हो जाएगा पौ बारह होना, वो होता है ऑप्शन नंबर सी, खूब लाभ होना। अवचेतन शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग कौन सा है? अवक, अ, अव या अवका। अवचेतन, तो यहाँ पे चेतन अलग हो जाएगा, अब जो है यहाँ पे प्रयुक्त उपसर्ग ऑप्शन नंबर सी सही होता है। प्रिय वचन बोलना, इसके लिए मुहावरा चुनना है। फूल कर कुप्पा होना, फावड़ा चलाना, फूल झड़ना या इनमें से कोई नहीं। प्रिय वचन बोलना, और इसके लिए जो करेक्ट आंसर होता है वो हो जाता है आपका फूल झड़ना। दर्शन का तद्भव रूप क्या होगा? दर्शन, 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 दर्श या दर्शन, दर्शन, ऐसा बनेगा आपका। तो चलिए देख लेते हैं सही उत्तर। बिल्कुल सभी ने सही गेस किया होगा, क्योंकि जबकि तद्भव जो रूप होता है बेसिकली जो देसी टाइप के शब्द होते हैं, मतलब जो हिंदी से एक शुद्ध हिंदी के हमें समझ में आते हैं वही शब्द होते हैं। और सही उत्तर होता है ऑप्शन नंबर बी दर्शन। मातृ शब्द का यहाँ पे द्वितीय विभक्ति में बहुवचन रूप क्या बनेगा? संस्कृत से है प्रश्न, फटाफट से बताइए। मातृ शब्द, माता और पिता का रूप याद करना है आपको, याद रखना है हमेशा। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा मातृ। अगला प्रश्न, अग्नि शब्द का चतुर्थी विभक्ति में एक वचन रूप क्या बनेगा? अग्निना, अग्नाय, अग्नेय, अग्नि। तो चतुर्थी विभक्ति एक वचन रूप बनेगा आपका ऑप्शन नंबर सी अग्नेय, ये करेक्ट आंसर हो जाता है। बभूव, यहाँ पे धातु कौन सी है? ये आपका एक शब्द रूप लिखा है, यहाँ पे इसकी धातु कौन सी है ये बताना है। भू, ब्रे, भी, क्रिज, सॉरी, फटाफट से देख लीजिए।
चलिए देख लेते हैं इसका जो सही आंसर होता है यहाँ पे भू धातु हो जाती है। काफ़ी आसान था इसे गेस करना, बाकी सारे आपको थोड़ा सा कंफ्यूज करने के लिए ऑप्शंस दिए गए थे बट आसान था। तो यहाँ पे आपको बताना है कि इन धातु पदों में जो ये दिए हुए हैं इनमें से लट लकार मध्यम पुरुष एक वचन का रूप कौन सा है, यानी कि कौन सा पद है जो लट लकार में है, मध्यम पुरुष में है और एक वचन में है। चलिए देख लेते हैं जो सही उत्तर होता है वो हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर डी, नयासी जो है ये आपका लट लकार मध्यम पुरुष एक वचन का रूप बनता है। सह, साकम, सार्घम, इन सब शब्दों के योग में कौन सी विभक्ति प्रयुक्त होती है? प्रथमा, तृतीया, द्वितीया या चतुर्थी? और सही उत्तर जाता है इस प्रश्न के लिए आपका ऑप्शन नंबर बी तृतीया विभक्ति हो जाती है। राज्ञा इह पदे का विभक्ति, राज्ञा पद में कौन सी विभक्ति है? प्रथमा, सप्तमी, तृतीया, चतुर्थी। राज्ञा सही उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए भी आपका तृतीया विभक्ति हो जाएगी। इस प्रश्न का भी सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी सही हो जाता है। श्रीमत, यहाँ पे प्रत्यय कौन सा प्रयुक्त हुआ है श्रीमत में? यत, फटाफट से ऑप्शंस देखिए। श्रीमत और अगला प्रश्न भी आपका प्रत्यय वाला है तो ये आप ये भी फटाफट से गेस कर सकते हैं दोनों एक साथ। रक्षणीयाह, दोनों में बताना है आपको प्रत्यय ही। तो यहाँ पे जो सही उत्तर होगा आपका इस प्रश्न के लिए, क्योंकि देखिए देखिए आपका संस्कृत प्रत्यय है, हिंदी प्रत्यय और संस्कृत प्रत्यय में बहुत ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। यहाँ पे आपका श्रीमत में मतुप प्रत्यय जो है प्रयुक्त हुआ है, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। और जबकि रक्षणीय लिखा होता है, चाहे रक्षणीय उसका जो है रूप हो जाएगा आपका स्त्रीलिंग में, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। यहाँ पे अनियर प्रत्यय प्रयुक्त हुआ है। कथ में क्त प्रत्यय जो है लगाएंगे तो क्या बनेगा? तो यहाँ पे जो सही होगा इस प्रश्न के लिए आपका कि अगर आप क्त में क्त प्रत्यय लगाते हैं तो बेसिकली आपका कथितः बनता है। यहाँ पे भ लिखा हुआ है जो कि गलत है, ये आपका थ बनना चाहिए, ठीक है, ये थ होना चाहिए, ये मिस टाइपिंग है I guess. निर्गम शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग कौन सा है? निग, नी, निर, नी। And the correct answer is option number C, बिल्कुल आसान था। संस्कृत में कितने उपसर्ग होते हैं? तो संस्कृत में कुल 22 उपसर्ग होते हैं। ये कभी प्रश्न भी बनता है और प्रश्न नहीं भी बनेगा तो आपको पता होना चाहिए। चलिए आ जाते हैं फटाफट से हम अपने इंग्लिश वाले सेक्शन पे।
रिवीजन बेस्ड क्वेश्चंस हैं और मिक्स्ड क्वेश्चन है जो कि आपके ग्रामर के पोर्शन हैं, ईजिली बनने चाहिए, नहीं बनता है तो थोड़ी मेहनत करिए। तो यहाँ पे सबसे पहले जो प्रश्न है आपका क्वेश्चन है उसमें आपको क्या करना है, इनडायरेक्ट और डायरेक्ट स्पीच में कन्वर्जन करना है, यानी कि नरेशन का क्वेश्चन है आपका। तो ये ऑलरेडी इनडायरेक्ट में दिया है, आपको डायरेक्ट उसका बताना है। The mother told her son that if he lied he would be punished. इसको बताइए डायरेक्ट में कैसे बोलेंगे। तो यहाँ पे चलिए पहले हम ये देख लेते हैं कि मदर टोल्ड हर सन, ठीक है, ऐसा लिखा है यानी कि मदर ने जो है अपने लड़के से, बेटे से कहा। ये चीज़ तो हमें यहीं पे क्लियर हो जा रही है। उसके बाद दैट इफ़ ही लाइड, उसने ये कहा कि अगर वह झूठ बोलेगा तो कौन झूठ बोलेगा, अब उसका लड़का है ना, ही वुड बी पनिश्ड, तो वो जो है उसको सज़ा मिलेगी, सज़ा दी जाएगी उसको। तो ही कौन है यहाँ पे, यहाँ पे भी लड़का ही है, दोनों ही जो है आपके प्रोनाउन जो है यूज़ हुए हैं सन के लिए। आ जाते हैं चलिए, तो एक जो पहला आपका son said the mother you told a lie so you will be punished. तो यहाँ पे ये बोला गया है कि तुमने झूठ बोला इसलिए तुमको पनिशमेंट मिलेगी, लेकिन जबकि ऐसा नहीं है, जबकि एक ये सिचुएशन दी जा रही है कि अगर वो झूठ बोलेगा तब उसे सज़ा मिलेगी, ठीक है, ऐसा कहा जा रहा है। इफ़ लगा है, यदि वाली कंडीशन है, कंडीशन लगी है, ये नहीं कहा गया है कि तुमने झूठ बोल दिया है और अब तुमको सज़ा मिलेगी, ऐसा नहीं है। The mother said son if you lie you will be punished. तो ये बिल्कुल करेक्ट आपका आंसर होता है कि माता ने कहा कि बेटा अगर तुम झूठ बोलते हो तो तुम्हें सज़ा मिलेगी, तुम, ठीक है, तो ये बिल्कुल सही हो जाता है आपका, क्योंकि इफ़ इसमें लगा है, काफ़ी आसान भी था गेस करना इफ़ की वजह से। Select the correctly spelled word, सही स्पेलिंग बताना है, इनमें से चार स्पेलिंग लिखी है, सही क्या है। काफ़ी आसान और काफ़ी ज़्यादा यूज़ होने वाला ये शब्द है रिकवर। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाता है। कवर की स्पेलिंग जो आपको आती है सी ओ वी ई आर, उसके आगे आर ई लगा देंगे तो बन जाता है रिकवर। और रिकवर का मतलब होता है पुनः प्राप्त करना, या जैसे कोई बीमार हो जाता है और फिर उसके बाद स्वस्थ होने लगता है तो हम कहते हैं रिकवर हो रहा है, यानी कि स्वस्थ हो जाना, चंगा हो जाना, ठीक है। वसूली के लिए भी रिकवर वर्ड यूज़ करते हैं हम, रिकवरी करना है पैसों की या किसी भी चीज़ की, तो रिकवर वर्ड कई सारे सेंस में यूज़ होता है। इसी के साथ हम बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की ओर। The chairman as well as the members blank blame for this misfortune. Are, were, were, is और हैज़। तो यहाँ पे जब भी ऐसा एज वेल एज लगा होता है, मैंने कई बार बताया है आपको, हाई लेवल क्वेश्चन जब करा रही थी वहाँ पे भी बताया था, तो हमेशा जो आपका ये होता है यानी कि जो पहला आपका सब्जेक्ट होता है इसी के हिसाब से आपको हेल्पिंग वर्ब लगानी होती है। अब ये द चेयरमैन लिखा है यानी कि एक वचन है तो हम इसके साथ इज़ लगाएंगे, कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि यहाँ पे हमें मेंबर्स दिख रहा है।
यहाँ पे आपको सफिक्स लगाना है। सफिक्स होते हैं जो हिंदी में जिसे हम प्रत्यय कहते हैं, वही English में हम सफिक्स कहते हैं। मॉइस्ट, मॉइस्ट में आप क्या लगा सकते हैं एक प्रत्यय जिससे ये नाउन बन जाए। फटाफट से ऑप्शंस देख लीजिए, सारे लिखे हैं जितने भी सफिक्स हैं। देखिए, जिनकी English वीक है उनको मैं एक चीज़ बता दूं कि जितनी चीज़ आप हिंदी में पढ़ते हैं ना, हिंदी ग्रामर में, हिंदी व्याकरण में, वही सारी चीज़ें English में है, कुछ अलग से नहीं है। वही प्रत्यय है, वही उपसर्ग है, वही संज्ञा, सर्वनाम, वाच्य, ठीक है, यही सारी चीज़ें हैं। बस फ़र्क ये है कि इसमें English से है। थोड़े से रूल्स अगर आप उसको देख लेते हैं तो आपके लिए आसान हो जाता है। तो यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा ए, मॉइस्चर बन जाएगा ऑप्शन नंबर ए लगाने पे। So move to the next question. Determiner क्या आएगा? You can choose a better of the better of blank of these pens, some of these pens, many of these pens, both of these pens और फ्यू। तो पहले सबसे तो बेटर ऑफ भी लगा है, इस पर भी थोड़ा सा फोकस करिएगा। उसके बाद ऑफ these pens भी लगा है, यानी कि पेन जाहिर सी बात है एक नहीं है कई है, दो हो सकती है, तीन हो सकती है, है ना, वो यहाँ पे मेंशन नहीं है कि कितनी है। तो जब यहाँ पे कंपैरिजन हो रहा है तो हमेशा हम बोथ का यूज़ करेंगे। ऑप्शन नंबर सी हो जाता है you can choose the better of, यानी कि इन दो पेनों में से, दो कलमों में से, दोनों पेन में से जो अच्छी हो तुम उसमें से चुन सकते हो। तो जब बेटर ऑफ लगा है यानी कि कहीं ना कहीं अच्छा, एक जितनी भी है उनमें से एक अच्छा चुनने की बात हो रही है, इस वजह से हमने बोथ यूज़ किया है कंपैरिजन दर्शाने के लिए, क्योंकि बेसिकली कंपैरिजन हमेशा दो के बीच में हम करते हैं generally. Identify the sentence given below. The sun rises in the east, बहुत इतना मतलब ये प्रसिद्ध सेंटेंस है, आप फर्स्ट से लेके और किसी भी ट्वेल्थ लेवल तक की किताब उठा लीजिए, एकदम जब आपका टेंस पढ़ना स्टार्ट करते हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस, उसका ये सेंट एग्जाम्पल में ये पहला सेंटेंस मिल जाता है। चलिए देखेंगे तो यहाँ पे हम ये हो जाता है आपका बेसिकली अफर्मेटिव सेंटेंस, क्योंकि एकदम साधारण वाक्य, सरल वाक्य जिसे आप कह सकते हैं, इसका कोई एक स्टेटमेंट सेंटेंस जिसे आप कहते हैं वही है। सनराइजेज इन द ईस्ट, ना तो इसमें कोई निगेटिव आया है, निगेटिविटी आई है, ना तो ये यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि आप इंट्रोगेटिव कहें, ना यहाँ पे कोई आश्चर्य हो रहा है, ठीक है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए सही हो जाता है। ओके, यहाँ पे आपको प्रीपोजिशन फिल करना है। They live blank the fifth floor. अब कोई पांचवी मंजिल पे रह रहा है, पांचवी मंजिल में रह रहा है, वो मुझे नहीं पता, ये आपको बताना है। इन आएगा, टू आएगा, ऑन आएगा, एट आएगा। तो कोई पांचवी मंजिल पे रह रहा है, फ्लोर पे रह रहा है, फिफ्थ फ्लोर, सेकंड फ्लोर, कुछ भी हो, ठीक है, आपको वहाँ पे ऑन लगाना है। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाता है इस क्वेश्चन के लिए। नेक्स्ट देख लेते हैं, ठीक है, सिनोनिम बताना है आपके समानार्थी शब्द सॉलिटरी।
देखिए, कभी भी समानार्थी शब्द आप तभी बता पाएंगे जब आपको उसका अर्थ पता होगा। तो सॉलिटरी का अर्थ बेसिकली होता है एकांतवासी, निसंग, अकेला, एकल, है ना। अब जो ऑप्शंस है उनमें से भी आपको उनके अर्थ पता होने चाहिए, तभी तो आप गेस कर पाएंगे। देख लीजिए क्या हो जाता है। तो यहाँ पे लोनली बहुत ही प्रसिद्ध शब्द है। सॉलिटरी का मतलब भले आपको ना पता हो, पर लोनली का मतलब तो पता ही होगा, लोनली मीन्स अकेला, तो यही इसका समानार्थी शब्द हो जाता है। ओके, आर्टिकल क्या आएगा? By blank united struggle we may achieve success. By blank united struggle we may achieve success. तो यहाँ पे भले ही देख रहे हैं आप कि यूनाइटेड लिखा है, जिसकी स्पेलिंग तो यू से स्टार्ट होती है, जो कि एक वॉवल है, लेकिन जब हम इसका उच्चारण करते हैं तो हम यू से कर रहे हैं, या अगर English में लिखते हैं तो हम इसका उच्चारण यू से कर रहे हैं, यानी कि वाई से कर रहे हैं। एंड वाई जो है वो एक सेमी वॉवल होता है, वॉवल नहीं होता है कम्प्लीटली। तो यहाँ पे जो आर्टिकल का यूज़ हमें करना है, भले ही यूनाइटेड ऐसा लिखा हुआ है, वो करना है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि ए ही लगाना है, एन नहीं लगाना है। अगला देख लेते हैं, प्रीपोजिशन ही फिल करना है। We all laughed blank the fair, over, about, for और ऑन। अब हम किसी चर्चा पे, किसी विषय पे हंस रहे हैं, किसी के ऊपर हंस रहे हैं, तो ओवर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाता है, लाफ्ड ओवर यूज़ होता है साथ में। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही उत्तर है। सो ये हमारा सेशन था, मुझे पूरी उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब भी करिएगा। So thanks for watching, keep studying and bye bye.